में जो उतार चड़ाव देखा जा रहा है उसकी आखर वज़ा क्या है कभी मामले बढ़ रहे हैं कभी घट रहे हैं क्या इसके पीछे की वज़ा टेस्टिंग है क्या टेस्टिंग कम हो रही है या फिर जो टेस्टिंग के जो कोरोना टेस्ट के जो जो मामले हैं उसमें हम दे TV स्क्रीन पर नमबर फ्लैश के जा रहे हैं और इस पर आप कॉल करके अपनी राय हमें जरूर दे सकते हैं यह सवाल इसले भी उठता है क्योंकि एक दिन में जितने मामले सामने हाते हैं उसके अगले ही दिन मामले कम पाई जाते हैं तो इसके पीछे आखिर क्या कारण है टेस लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश के जा रहे हैं शूने एक दो शूने चार शूने तीन नौनो तीन एक छे एक आर्टीन यह नमबर इस पर कॉल करें नीरच हमारे दर्शक जोचों के जगादुरी से नीरच क्या कुछ आपका कहना है क्या है आपकी राय श्रक्स करेंगी कि आगी मैंद को बहुत को बहुत आखिए श्रक्स करेंगी आपकी बात शासन पर शासन तक पहुंचे क्योंकि हमारा उद्श यही इस कारेकर्म के जरिये आम जंता की जो आवाज है वो शासन पर शासन तक पहुंचे शुक्रिया आपका अमारे साथ जुड़ने के लिए अपनी रायम तक पहुचाने के लिए तो आप क्या समझते हैं जिस तरीके से कॉरोना के मामलों में उतार चड़ाब देखा जा रहा है देश ही नहीं प्रदेश में भी अलग अलग प्रदेशों में देखा गया है लगातार कभी मामले पढ़ रहे हैं तो कभी घट रहे हैं इसके पीछे आकर क्या कारण माना जाए क्या टेस्टिंग इसके पीछे कारण है या फिर जो बदलाव किये गए हैं यहाँ पर सरकार की तरफ से स्वास्त मंत्राले ने कोरोना पीडित मरीजों को डिशार्ज करने की नीती में भी बदलाव किया है इसके तेथ रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद अगर तीन दिन तक बुखार ना आए तो मरीज को डिशार्ज माना जा सकता है क्या ये एक बड़ा कारण है टेस्टिंग कराने के वजश सकता है इसे में नहीं है तो क्या इससे आप समझते हैं ये कही ना कही इससे बड़ा असर हो सकता है और future में जाकर अगर हम भविश्य में देखें तो इस्तिती जो है इससे कही ना कहीं खराब हो सकती है तो आपकी इस पर क्या राय है आप क्या समझते हैं अपनी राय आप जरूर दें लगातार आपकी TV स्क्रीन पर नमबर फ्लैश किया जा रहा है शूने एक दो शूने चार शूने तीन नौनो तीन एक छे एक आट तीन ये नमबर है हमारा इस पर आप कौल करें अपनी राय आप जरूर दें कोरोना के मामलों में लगातार उतार चड़ाव देखा जा रहा है देश प्रदेश में कभी घट रहे हैं मामले तो कभी बढ़ रहे हैं कोरोना के मामलों में लगातार कभी गिरावट देखी जा रहे हैं तो कभी लगातार मामले बढ़ रहे हैं देश में ठीक होने वाले को डिश्चार्ज करने की निती में बदलाव किया है यह बदलाव क्या है यह आपको बता देते हैं इसके तैट रिपोर्ट अगर पॉजटिव आ जाती है तो उसके बाद अगर तीन दिन तक बुखार ना आए या फिर सिंटम्स नहीं दिखते हैं तो मरीज को डिश्चार्ज क्भश्मारा जा सकता है उसको पेस्ट कराने की जरूरत नहीं है क्या एक बड़ा कारण हो सकता है कि मामले जो हैं कभी घच रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं आप क्या समझते हैं, आपकी इस पर क्या राय है आप अपनी राय हमें tv स्क्रीन पर जो नमबर फ्लैश के जा रह तक हम पहुँचाएं तो आप अपनी राय हम तक जरूर पहुचाएं कॉल करें हमारा नमबर लगाता टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किया जा रहा है शूने एक दो शूने चार शूने तीन नो नो तीन एक छे एक आर्टी कोरोना के मामलों में उतार चड़ाव जारी है लगातार हम देख रहे हैं कभी देश और प्रदेश में लगातार मामले बढ़ रहे हैं तो कभी मामले एकदम से खट जाते हैं कोरोना के मामलों में ये जो गिरावट देखी जा रही है या फिर बढ़ोतरी एकदम से देखी जा रही है इसके पीछे का कारण आकर क्या है सुरेंद्र आपका क्या मानना है क्या है आपकी राए करोना को लेकि जहां तक मेरा कहला है करोना का जो टेस्टिंग है उसमें बहुत कम टेस्टिंग है इससे कि रहे सांग्डे सामने नहीं स्ही लोग देने पर दिया जारहा है बजय कि इसको कि टेस्तिंग पर कर देने के लिए तो आप और शुरेंद्र दो गवाजन क्या मानना है ज्च तरिके से लगातार देश प्रृदेश में मामले हैं या कभी घट रहे हैं इसके पीछे का कारण आप क्या मानते हैं देश में जिस तरीके से प्रदेश में जिस तरीके से मामले घट रहे हैं बढ़ रहे हैं इसके पीछे आप क्या इसका कारण मान रहे हैं क्या कोरुना टेस्टिंग के नियम बदलने से फर्क पड़ रहा है या फिर टेस्टिंग कम हो रही है इससे मामले कम आ रही है क्या आपको लगता है इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं तो अपनी राय आप इस पर जरूर दे आपकी राय बहुत एहमियत रखती है हमारे लिए और आपकी आवाज शासन प्रशासन तक पहुंचे यह हमारा उद्दे पर क्या समझते हैं क्या आपका मानना है क्योंकि लगतार यह देखा जा रहा है लोगों के मन में यह सवाल भी उठता है कि आखर ऐसा कैसे हो सकता है आज अगर मामले बड़े हुए नजर आ रहे हैं तो अचानक मामले कल घट कैसे जा सकते हैं इतनी जल्दी मरीज ठीक कैसे हो जाते हैं तो यह दुविधा में लोग पड़े हुए हैं आपके मन में भी अगर किसे तरह की दुविधा या फिर किस तरह का सवाल है तो आप हमें इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं और अपनी राय या फिर अपना सवाल पूछ सकते हैं देश प्रदेश में लगातार कोरोन मरीज़ों को डिशार्ज करने की नीती में बदलाफ किया है इस नीती के अगर हम देखें बांदा से हमारे सथ हमारे दर्शक शोम संकर जुट चुके हैं शोम जी क्या आपकी राय है क्या आप कहना चाहते हैं तो यह इसमें ठीक है जो कि अभी कोसिसे चल लही है लेकिन सबसे बड़ी बात यह होती है जो जो मेडिकल पैनल है या जो स्टेट गवर्मेंट के जो मेडिकल बाडी है तो वो उसको यह सोचना चाहिए कि हमें इंशोर करना है कि हारे घर में एक एक बंदे तक वैक्सिनेशन का कारकरम हो तो इसके लिए एंजियोस है या व्यापारी संगठन है या और भी ऐसी विए कि ढ़ी है इनको जो है पहुंचना जरूरी है ताकि ज्यादा से ज्यादा जो रिजल्ट है वो हमको मिल सके ओर वैक्ष्डिनेशन पूरा हो सके तो इसके लिए सरकार इसका साथ आई मैंचे बहु ज़ुशने क्यों तो क्या आप समझते हैं लोग हमारे साथ लगाता दर्शेक हमारे साथ जुड रहे हैं और अपनी राय हम तक पहुंच आ dawn है एं कुछ का ये मानना है के टेस्टिंग जो है वह जादा से जादा होनी चाहिए तो कुछ का ये कहना है कि लोगों का जागरुक होना बहुत ज़ादा जरूरी है तो वहFreические आप क्या मानते हैं आप क्या समझते हैं देश और प्रदेश में मामलों में उतार चड़ाव इसके पीछे क्या कारण हो सकता है क्या कोरोना टेस्टिंग के नियम बदलने से फर्क पड़ रहा है क्या टेस्टिंग कम होने से मामले कम आ रहे हैं आप क्या समझते हैं अपनी राय आप दीजिए कॉल करें 01-204-0399-31618 यह हमारा नमबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश किया जा रहा है आपको बता दे कि यह लगातार देखा जा रहा है देश प्रदेश में कोरोना के जो मामले हैं उनमें उतार चड़ाव देखा जा लोगों के मन में कई तरह के सवाल है कि आकर ऐसा क्यों हो रहा है क्या इसके पीछे की वज़ा है कई लोगों का मानना है कि जो टेस्टिंग के नियम में बदलाव किया गया है उससे फर्क पड़ा है तो कई लोगों का मानना है कि टेस्टिंग कम होने से मामले एकदम से कम आ लगातार आपकी TV स्क्रीन पर फलैश किया चार रहा है 012-4-0399-316183 ये नंबर हमारे लगातार आप अपने TV स्क्रीन पर देख रहे हैं आपको बतादे कि टेस्टिंग के नियम में बदलाव किया गया है स्वात्सिमंत वाले की तरफ से कॉरोना फीरित मरीजों को डिश्च चार्ज माना जाता है कई लोगों का कहना है कि ये बड़ा कारण है कि लगातार जो मामले हैं वो एकदम से घट रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं तो कईयों का मानना है कि टेस्टिंग जो है वो ठीक तरीके से नहीं हो रही है टेस्टिंग अगर जादा हो तेजी से हो तेज र चलित बड़ी खबर का रूप करेंगे, इस वक्त की बड़ी और मेथम०्ध चानकारी आप तक पहुँचा आ धेते हैं, आपको बता दे की बड़ी खबर आ रहे हैं, इस वक्त की बड़ी और एहम खबर, क्या कुछ है बड़ी खबर आपके सामें, या मुदआ नगर से पिरित पहले ही दरसल हाई कोर्ट में केस जीत चुका है जिसके बाद दबंगा यहाँ पर देखने को मिली है और मारपीट का मामला सामने आया है जमीनी विवाद में दो गुटो में आपस में जगडा हुआ लाठी डंडे और पत्थर जमके चले हैं जमीन पर कबजा करने पहुंचे दबंगों ने मारपीट की है जो पिरित है वो पहले ही कोर्ट में केस जीत चुका है मौके पर पहुंचे पुलिस ने फिलाल मामला शांत करा दिया है और बताये जा रहा है कि पिरित पहले ही कोर्ट में केस जीत चुका है उसकी जमीन पर कबजा करने के लिए दबंगा आये थे जिन्होंने मारपीट शुरू की और ये जगडा हुआ दोनों गुटो में जमकर लाठी डंडे और साथी साथ पत्थर भी चले हैं और इस मामले में फिलाल पुलिस ने ये मामला शांत कराया है वहाँ पहुँचकर जमीनी विवात का ये मुद्दा बताया जा रहा है जिसको लेकर दो गुटो में जगडा हुआ दोनों गुटो में जमकर लाठी डंडे और पत्थर चले हैं और जमीन पर कवजा करने के लिए दबंग वहाँ पहुचे थे को लोग को लिए यह तो तशील दार को कागज दिये है वो अपना इंतकाल सटों आने के लिए तो तसील दार को करते हैं दो तीन मिने लगेंगे पटवरी को दिया है कागज यह आज अब दस्ते हमारे पलाट पेजा करना आए तो जो फिला इस बुल तुन मेतनाया अब्देक्टर यहर काब नमस्कार